आज ना बहुत मज़ेदार dahi Phulki या दही की पकौड़ी बनाते हैं और मोस्टली आप लोग सोडा डालकर बनाते हो कि भाई बिना सोडे के ये बहुत आराम से फूल जाती है। चलो बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने वन कप बेसन लिया, इसको अच्छे से मैंने बीट कर लिया कम से कम दस मिनट तक एक डायरेक्शन में। इधर नमक डाली, मिर्च डाली, थोड़ा सा धनिया और हरी मिर्च डाल दिया। आप चाहो तो प्याज भी ऐड कर सकते हो। अब मैं इसको बहुत अच्छे से बीट करूँगी लगभग पाँच छः मिनट और इसको मैं स्टैंडिंग टाइम दे दूँगी दस मिनट का। स्टैंडिंग टाइम देना बहुत ज़रूरी होता है, इतने हमारा तेल गर्म होगा। तेल की बहुत बड़ी ट्रिक ये है कि आपकी जो फुल्कियाँ हैं वो डूबनी नहीं चाहिए तेल में, शैलो फ्राई लाइक आधी डूबनी चाहिए, जैसे मेरी आधी डूब रही है। आपको मीडियम फ्लेम पर तेल अच्छा गर्म होगा जब इनको डालना है, लो फ्लेम पे मत डालिएगा। और थोड़ी देर बाद आप देखिएगा ये ऊपर से ना मतलब ऐसे फूलनी स्टार्ट कर देंगी। और देखो आप कितनी अच्छी करके ये फूल रही है ना, अभी तो ये और फूलेंगी। देखो कितने अच्छे से ऊपर से ये राइज हो रही हैं। बस मैंने सोडा वगैरह कुछ नहीं डाला था, उसे बीट करा है और तेल मैंने बहुत भर के नहीं लिया। इसको मैं मीडियम फ्लेम पे कर लूँगी फ्राई। और चलो इसको साथ में फ्राई करते हैं। सोडा वगैरह बिल्कुल मत डालना, सोडा वैसे भी हेल्थ के लिए इतना अच्छा नहीं होता है, तो अवॉइड करा करो उसको। और जब ये हो जाएंगी फ्राई, देख रहे हो कितने अच्छे से फूल के आई हैं, मैं इसको डाल दूँगी पानी में। पानी में डाल देंगे, आप चाहो तो पानी में थोड़ी सी हींग डाल सकते हो। पानी में डालने के बाद इसको दस मिनट के बाद हम लोग पानी इसका जो है वो एक्सेस इसको स्क्वीज़ करके फेंक देंगे। दही बीट कर ली थी मैंने, दही बीट करके इसमें डाल देंगे। अब मैंने इसमें मेरे पास ना लहसुन, लाल मिर्च और नमक की चटनी थी, मैंने ये डाल दी इसमें। अगर आप ना हो तो आप नमक मिर्च डाल देना, बट चटनी वाली भी ट्राई कर सकते हो, बहुत मज़े की लगती है। साथ में नमक डाला और पानी मैं खाने वाली हूँ उसको रोटी के साथ, और थोड़ी मैंने पतली रखी थी, आप गाढ़ी भी रख सकते हो। और आप मुझे कमेंट करके बताना कि आप कौन-कौन ये पसंद करता है। साथ में मट्ठी के साथ, बटर मिल्क के साथ भी बना सकते हो। लगा देंगे तड़का ज़ीरा हींग का। तड़के में साबुत लाल मिर्च भी डाल सकते हो। और इसका जो तड़का होता है इसका फ्लेवर बहुत ही मज़े का लगता है यार, मतलब तड़का इसका मेन होता है, मतलब तड़का लगा देंगे इसमें और ऊपर से डाल देंगे अनियन रिंग्स। ये मुझे बहुत पसंद है। ठंडा कर देंगे फ्रिज में। एंजॉय करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Okay bye.